हमें जल्द से जल्द टॉप फ्लोर का जो हॉल है हमारा, जहां बारह सौ की कैपेसिटी है, वो हॉल चाहिए। ये हॉल अब हमारे काम के लायक नहीं है, सफिशिएंट नहीं है। और यहां आ करके और यहां तुम लोग को ला करके जो मेरे मन में भाव आ रहे हैं, आ चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले, जहां गम भी ना हो आंसू भी ना हो, बस प्यार ही प्यार पले, एक ऐसे गगन के तले। तो CIMAGE वो परिवार जहां पूरे बिहार से, बिहार के बाहर से प्यारे प्यारे हमारे बच्चे बच्चियां आए और यहां आकर के रोज कुछ ना कुछ सीखते हैं, कुछ मेहनत करते हैं, बदमाशी करते हैं, कुछ आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, कुछ कभी कभी थोड़ा पीछे हो जाते हैं, लेकिन वो अपने जीवन का सबसे खूबसूरत तीन साल यहां CIMAGE के माध्यम से इस शहर में बिताते हैं। उनके जीवन का सबसे खूबसूरत तीन साल। CIMAGE का यह अनुभव तुम्हारे स्कूल के अनुभव से, और कल को तुम्हारा जो जिस जॉब में जाओगे, जिस कंपनी में जाओगे, वहां जो अनुभव मिलेगा उसके तुलना में यह तुम्हारा गोल्डन ईयर है। ये गोल्डन ईयर है और गोल्डन ईयर का आज एक गोल्डन दिन है। आज का दिन भी तुम लोग के लिए बहुत मजेदार होने वाला है। ये बीच बीच में हम लोग रिचार्ज करते हैं और आज यहां देखो ऊपर एसी चल रहा है और ये सब खड़ा हो गया इसी का हवा रोकने के लिए। क्या उपाय किया जाए, कोई बात नहीं, रहने दो, अपना ही बच्चा सब है। तो ऊपर एक्चुअल में नीचे का एसी चालू नहीं है, ऊपर के एसी को चालू करवाया गया ताकि नीचे बच्चों को थोड़ा ठंडा हवा मिल सके। लेकिन हम लोग के अंदर गर्मी इतना ज्यादा है तो तुम्हारा जोश जो है वो तो गर्मी क्रिएट कर दे रहा है ना। तो ये जोश, ये ऊर्जा बनी रहे। जिसकी ऊर्जा मर जाएगी वो तो मतलब ठंडा है, और हम लोग तो we are hot, ठीक है ना। हाँ, तो और अंदर से we are cool. तो चाहे टाई पहना हो, चाहे पसीना आ रहा हो, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जब तुम लोग को देख लेते हैं तो चार्जअप हो जाते हैं, ऊर्जा आ जाती है। और वैसे ही तुम लोग को भी आज पूरा CIMAGE परिवार जुटा हुआ है, तो तुम लोग को आज फुल ऊर्जा रहना चाहिए। किसी का बैटरी डिस्चार्ज नहीं होगा आज, है ना।
तो किसी का बैटरी डिस्चार्ज नहीं होगा, और होगा तो फिर ऑटो चार्ज कर लो, अगल बगल दोस्त का हाथ पकड़ लेना, बैटरी चार्ज हो जाएगा, है ना। दोस्ती भी बहुत मायने रखती है। कॉलेज लाइफ का बहुत कुछ छूट जाता है, बहुत कुछ रह जाता है, पढ़ाई पढ़ा हुआ आदमी छूट जाता है, टीचर्स के पढ़ाए हुए बातें कई बार याद रहते हैं, कई बार नहीं याद रहते हैं, और कई बार दोस्त भी छूट जाते हैं, और कई बार कुछ ऐसे दोस्त बनते हैं जो ताउम्र साथ रहते हैं। तो कॉलेज लाइफ का एक बहुत सुंदर एस्पेक्ट, और हमें ऐसे बच्चे मिलते हैं, हमें ऐसे छात्र मिलते हैं जो जीवन भर हमको लगता है कि भगवान मेरे को कितने बेटे और कितने बेटियां दे दिया है। तो I am I am blessed, मैं बहुत ब्लेस्ड हूं इस मामले में, बहुत ब्लेस्ड हूं, बहुत कृपा है, असीम कृपा है ईश्वर की। और जहां जाऊंगा वहां मेरा एक घर है, जिस शहर में जाऊंगा वहां कोई घर है। अगर मतलब मुझे मैं कहूं कि मेरा आज भारत के हर शहर में घर है और दुनिया के हर कॉन्टिनेंट में मेरा घर है, तो मैं गलत नहीं बोल रहा हूं। मेरा बच्चा वहां पर है, मेरा एक दरवाजा है, घर है जहां पर मैं जा सकता हूं। और तुम लोग भी जाकर के दुनिया भर का और अलग अलग जगहों पे जाकर घर बनाओगे, हम कभी आ जाएंगे तो हमको तुम लोग दो रोटी तो खिलाओगे ना, हाँ? तो ये तो ये तो भगवान का बहुत कृपा हमारे ऊपर, हम लोग के ऊपर है। और तुम कुछ बन सको, तुम अपना घर बना सको, तुम बेहतर कर सको, मेरा जीवन सिर्फ इसी काम के लिए समर्पित है। और कोई टास्क नहीं, और कोई मिशन नहीं, एक ही मिशन है, जितना बच्चा आया है वो ज्यादा से ज्यादा अच्छा से अच्छा कर ले, ठीक है। और वो दूसरा गाना है, कभी नीम नीम कभी शहद शहद, तो कभी हम लोग नीम की तरह और कभी हम लोग शहद की तरह। ऐसे ही पापा मम्मी भी होते हैं। पापा मम्मी तुम लोग को प्यार करते हैं कि नहीं करते हैं, दुलार करते हैं कि नहीं करते हैं? लेकिन पापा मम्मी तुम्हारे में सुधार भी करते हैं। सुधार करते हैं कि नहीं करते हैं? और कई बार तो सुधार ज्यादा होता है और प्यार लगता है कि प्यार से ज्यादा सुधार है, लेकिन जिसको प्यार करता है आदमी उसी को सुधार करता है, पड़ोसी का बच्चा को थोड़ी ना कोई सुधार करता है। हम अगर सुधारेंगे तो CIMAGE वाले को सुधारेंगे ना, दूसरे कॉलेज के बच्चे को सुधारने का मेरे मन में कोई भाव, बिगड़ो जो बिगड़ना है, तुमको कैसे बिगड़ने छोड़ दें, तुम तो मेरा हो। जो अपना है उसको आदमी बिगड़ने छोड़ नहीं सकता है। अपना बेटा को कोई सिगरेट पीने दे सकता है ना, दूसरे का पड़ोसी का बेटा पी रहा है, अब क्या करें, छोड़ो, कोई उपाय नहीं है। लेकिन तुम तुम पियोगे तो दिल में मेरे को दर्द होगा। तो ये बात होती है। और कई बार बेटा को जब पिताजी का झाड़ लगता है, डांट लगता है, दो चमाट लगता है, तो लगता है कि पापा मेरा दुश्मन है, लेकिन वो पापा दुश्मन नहीं है, वो पापा तुम्हारा सबसे बड़ा हितैषी है, सबसे बड़े तुम्हारे हित सोचने वाले हैं।